नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और आप देख रहे हैं YouTube channel remake EDUPath। इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या आवेदन पत्र भरने के बाद, डिजिटली साइन होने के बाद, जो आवेदन के बाद जो एडमिट कार्ड इशू हो रहा है, Admit Card Download हम कर लेने के बाद क्या हमारा काम खत्म हो जा रहा है? क्या हम उस एडमिट कार्ड के माध्यम से जाके परीक्षा देंगे? तो जवाब है नहीं, आप उस एडमिट कार्ड के माध्यम से परीक्षा नहीं दीजिएगा। उसमें कुछ प्रक्रियाएं अभी बाकी है। तो क्या प्रक्रियाएं बाकी है, इसको वीडियो में ही उसी को जानेंगे। इस सूचना को जानने से पहले यदि आप नए हैं तो यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। बस आपका सब्सक्राइब करना और वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक करना ही मेरा समर्थन है, मेरा सपोर्ट है। तो मेरा समर्थन और सपोर्ट करते रहिए और अपना साथ बना के रखिए। तो आइए देखते हैं कि जब आप डाउनलोड कर लेते हैं इस पर तो करना क्या है। ये देखिए क्लियर लिखा है कि आवेदक वेबसाइट से प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के उपरांत उसे अपने जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना स्थापना जो डीपीओ एस्टेब्लिशमेंट हैं उनसे प्रति हस्ताक्षरित कराएंगे। क्लियर है, जब डाउनलोड किया एडमिट कार्ड तो उसको अपने डीपीओ से प्रति हस्ताक्षरित कराएंगे और बिना जिला कार्यक्रम पदाधिकारी स्थापना के प्रति हस्ताक्षर के प्रवेश पत्र मान्य नहीं होगा। ये मान्य तब होगा जब डीपीओ उसको साइन कर देंगे। जब वो साइन कर देंगे अब तो ही मान्य होगा। वही कह रहा है कि प्रतिहस्ताक्षर के प्रवेश पत्र मान्य नहीं होगा बिना प्रतिहस्ताक्षर के, तथा उन्हें परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। आवेदकों को परामर्श दिया जाता है कि वे प्रवेश पत्र में अंकित तिथि, समय, परीक्षा केंद्र के अनुसार ही परीक्षा केंद्र पर उपस्थित होंगे। ये सामान्य निर्देश है। मतलब ये कहने का मतलब है कि यदि आप प्रिंट कर लिए तो उससे केवल काम नहीं चलेगा जब तक उस पर डीपीओ स्थापना के द्वारा प्रतिहस्ताक्षर नहीं हो रहा है। क्लियर है? तो अगर डाउनलोड आपने कर लिया है तो आप अपने डीपीओ स्थापना से संपर्क करें और वहां उसको प्रतिहस्ताक्षरित कराएं। आशा है आपको ये सूचना आपकी जानकारी को और आपके काम को आसान करिएगा। तो यदि मेरा ये सूचना और मेरी ये जानकारी आपके लिए लाभप्रद है तो मेरा फिर से आपसे कहना है कि अपना सपोर्ट और समर्थन बनाए रखिए। और सपोर्ट और समर्थन के लिए है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कर लिया है तो लाइक करके जाइए और अपना ख्याल रखिए, धैर्य बनाए रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।